Hello students, I am Kunalsingh from Sangharsh Classes and I am here to teach you about Frenkel Defect. जानने की कोशिश करते हैं कि Frenkel Defect अर्थात Frenkel दोष होता क्या है। तो पहले तो ये जानते हैं कि भाई ये जो Frenkel दोष होता है वो सिर्फ आयनिक कंपाउंड्स के लिए ही एप्लीकेबल होता है, उसी में ये Frenkel दोष अक्सर देखा जाता है। और आयनिक कंपाउंड्स जिसमें कैटायंस हो और एनायंस हो, धनायन और ऋणायन दोनों हो, तो इस टाइप का डिफेक्ट तब देखने को मिलता है। This type of defect is created when an ion leaves its correct lattice site. जब एक आयन अपने सही जगह को क्या कर देता है, छोड़ देता है, and occupy an interstitial site, और अंतर्काशीय स्तर को ऑक्यूपाई कर लेता है। मतलब होगा क्या कि भाई यहाँ पर जो होगा कि एक आयन अपने जगह को छोड़ के, जैसे कि यहाँ पर देखिए प्लस माइनस प्लस माइनस, यहाँ प्लस है तो फिर क्या माइनस, फिर माइनस तो फिर plus plus minus minus plus और फिर माइनस। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था, प्लस वाला होना चाहिए था, मतलब यहाँ पर धनायन होना चाहिए था, लेकिन ये धनायन क्या हुआ, अपनी जगह से हट के एक खाली जगह पर जाके बैठ गया। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर धनायन है, ऋणायन है, धनायन ऋणायन। तो यहाँ पर हुआ क्या कि यहाँ पर क्या, क्या होना चाहिए था, धनायन, लेकिन धनायन अपनी जगह को छोड़ के क्या किया, अपनी सही जगह को छोड़ के एक अंतर्काशीय स्तर को ऑक्यूपाई कर लिया, एक इंटरस्टिशियल साइट को ऑक्यूपाई कर लिया। तो ये डिफेक्ट कब देखने को मिलता है, ये डिफेक्ट देखने को तब मिलता है जब एक आयन अपनी सही जगह को छोड़कर, जब एक आयन अपने सही जगह को छोड़कर एक इंटरस्टिशियल साइट को ऑक्यूपाई कर लेता है, and occupy an interstitial site, जब वो अपने सही जगह को छोड़ के एक इंटरस्टिशियल साइट को ऑक्यूपाई कर लेता है, तब इस तरीके के डिफेक्ट देखने को मिलते हैं। इस डिफेक्ट को बोलते हैं Frenkel Defect. अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पर क्या कोई एक्स्ट्रा आयन आया है? नहीं। क्या कोई एक्स्ट्रा आयन यहाँ से गया है? नहीं। सिर्फ क्या हुआ है कि जगह चेंज हुआ है। यहाँ पर क्या हुआ कि भाई ये अपना जगह छोड़ के बस बगल में जाके बैठ गया खाली जगह पर। तो क्या हुआ, क्या कोई एक्स्ट्रा आयन आया? नहीं। कोई एक्स्ट्रा आयन गया? नहीं। बस एक आयन अपनी जगह को छोड़ के दूसरी जगह पर शिफ्ट हो गया, बैठ गया। तो इसका मतलब इसके डेंसिटी में चेंज आएगा क्या? नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। तो Frenkel Defect it does not change the density of the solid. इसलिए क्या होता है कि भाई ये जो डिफेक्ट होता है इस दोष के कारण क्या होता है कि भाई सॉलिड की डेंसिटी में क्या होता है, कोई भी चेंज नहीं आता है। It does not change the density of the solid, solid की डेंसिटी में ये कोई भी चेंज नहीं आता है। अच्छा यहाँ पर क्या हुआ कि भाई ये अपना लोकेशन से क्या हो गया, भटक गया ना, इसलिए इस Frenkel Defect को बोलते हैं, Frenkel Defect is also called dislocation defect. इसलिए Frenkel Defect को क्या बोलते हैं, डिसलोकेशन डिफेक्ट भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आयन को जिस जगह पर रहना चाहिए था उस जगह पर नहीं होके अपना लोकेशन चेंज कर दिया है, इसलिए इसको बोलते हैं डिसलोकेशन डिफेक्ट भी बोलते हैं। और ये डिफेक्ट नॉर्मली एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है Z N S, A G C L, A G B R, A G I, इन सारे कंपाउंड्स में देखने को मिलते हैं। जानते हैं एक और बात कि Frenkel Defect जो होता है वो सिर्फ common are common in ionic compounds. जो Frenkel Defect होते हैं वो सिर्फ आयनिक कंपाउंड्स में ही देखने को मिलते हैं, जिसमें हैव लो कोऑर्डिनेशन नंबर, जिसमें उपसंयोजन संख्या कितनी होती है, काफ़ी कम होती है, and in which there is a large difference in size between cations and anions, और उसमें भी देखने को मिलती है जब कैटायंस और एनायंस के बीच में साइज डिफरेंस क्या हो, बहुत ज़्यादा हो। मतलब कैटायंस और एनायंस, धनायन और ऋणायन के बीच में जो आकार का डिफरेंस होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए, और साथ में कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होना चाहिए, काफ़ी लो होना चाहिए। तो एक बार और रिपीट कर देते हैं कि Frenkel Defect होता क्या है कि भाई इस तरीके का डिफेक्ट तब जब देखने को मिलता है जब क्रिस्टल में क्या होता है कि भाई एक आयन अपनी जगह को छोड़ के किसी और जगह पर जाके बैठ जाए, किसी और जगह को ऑक्यूपाई कर लेता है, और इस डिफेक्ट को क्या कहते हैं, डिसलोकेशन डिफेक्ट भी कहते हैं। ये डिफेक्ट क्या करता है कि डेंसिटी में कोई भी चेंज नहीं लाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर से ना तो कोई आयन यहाँ इस क्रिस्टल से बाहर गया और ना ही इस क्रिस्टल में आया है, सिर्फ क्या हुआ, अपनी जगह को चेंज करके क्या किया है, बस दूसरी जगह पर जाके बैठ गया। तो ना तो कोई एक्स्ट्रा एटम आया है ना कोई एटम यहाँ से गया है, तो इसलिए ये डेंसिटी पर कोई भी इफेक्ट नहीं करता है, इसलिए it does not change the density of the solid. Example Z N S, A G C L, A G B R और ए जी आई। और Frenkel Defect नॉर्मली किसमें दिखे, देखे जाते हैं, आयनिक कंपाउंड्स में देखे जाते हैं, आयनिक कंपाउंड्स जिसमें क्या हो, कैटायंस और एनायंस हो, और which have low coordination number, और जिसके कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होना चाहिए, उप संयोजन संख्या क्या होनी चाहिए, काफ़ी कम होनी चाहिए। एंड इन विच, जिसमें there is a large difference in size between cations and anions, और जिसमें एक काफ़ी लार्ज डिफरेंस होना चाहिए किसके बीच में, कैटायंस के बीच में और एनायंस के बीच में। सो Sangharsh Classes, kunalsingh, और ये हम बता रहे थे अभी Frenkel Defect। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।